दोस्तों यूपी पुलिस नई भर्ती 2023 को लेकर के अपडेट आ गया है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखेंगे यूपी पुलिस नोटिफिकेशन 2023, इसमें जो है यूपी पुलिस भर्ती 2023 को लेकर के जो बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पर रिक्वायरमेंट को लेकर के अपडेट दिया गया है, ठीक है। इसमें जो बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट में जो रिक्वायरमेंट है, इसमें कांस्टेबल पोस्ट का भी रिक्वायरमेंट है, उसके बाद आप लोग को एएसआई पोस्ट का भी रिक्वायरमेंट इसमें इंक्लूड किया गया है, ठीक है। तो इसको जो है अप्लाई डेट कब से स्टार्ट हो रहा है, कब से आप लोग को इसको अप्लाई करना है और इसका सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, नया सिलेबस जो मेंशन किया गया उसको लेकर के संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में आप लोग को मिलने वाला है। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा और वीडियो को लाइक, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, जिससे यहाँ पे जो भी अपडेट होगा सरकारी एग्जाम से लेकर के उसका सबसे पहले आप लोग को इस चैनल के माध्यम से जानकारी मिल सके। चलिए हम आप लोग को इसके वेबसाइट पर चलते हैं और पूरा डिटेल में जानकारी देते हैं इस रिक्वायरमेंट को लेकर के कब तक आप लोग को इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग देखेंगे जैसे कि यूपी पुलिस ने भर्ती 2023 को लेकर के जो अपडेट दिया गया है, यहाँ पे आप लोग देखेंगे रिक्वायरमेंट को लेकर के जो बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट जो रिक्वायरमेंट है, इसमें कांस्टेबल पोस्ट का कितने पोस्ट पर रिक्वायरमेंट है, उसके बाद एएसआई पोस्ट का कितने पोस्ट पर रिक्वायरमेंट है, ठीक है। अलग अलग पोस्ट पे आप लोग को इसमें रिक्वायरमेंट को लेकर के अपडेट मेंशन किया गया है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखेंगे अलग अलग पोस्ट पे आप लोग को जो है ये बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पर रिक्वायरमेंट आया है, ठीक है। और इसमें आप लोग देखेंगे तो ये यूपी पुलिस वैकेंसी 2023 को लेकर के अपडेट दिया गया है, ठीक है। कब तक इस फॉर्म को आप लोग फिलअप कर पाएंगे, ठीक है, और इसका संपूर्ण जानकारी इस वीडियो में मिलने वाला है, ठीक है। जैसे कि आयु सीमा को लेकर के इसमें आप लोग को छूट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, उसको भी लेकर के इस वीडियो में जानकारी मिलेगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा, काफ़ी काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो आप लोग के लिए ये होने वाला है, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे जो आप लोग को बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पे जो रिक्वायरमेंट है, इसमें अलग अलग पोस्ट पे इसमें आप लोग को रिक्वायरमेंट को लेकर के अपडेट दिया गया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप बात करें कांस्टेबल पोस्ट का, तो ये आप लोग को जो है यहाँ पे बावन बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पोस्ट पे रिक्वायरमेंट आ रहा है, ठीक है। बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पोस्ट पे सिर्फ कांस्टेबल का आ रहा है, ठीक है। ये सीट बढ़ सकता है, बावन से अंठावन हज़ार तक जा सकता है, ठीक है, क्योंकि अभी एक और अपडेट आया है उसको भी आप लोग को हम बताने वाले हैं इसी वीडियो में, ठीक है। अब देखेंगे तो ये कांस्टेबल का है जो आप लोग को इसमें, ठीक है। अब इसके बाद जो है आप लोग को यहाँ पे देखेंगे तो एसआई का जो रिक्वायरमेंट है, इसी में आप लोग को एसआई का जो पोस्ट है इसमें जो है चौबीस सौ तीस पोस्ट पे रिक्वायरमेंट को लेकर के बात चल रही है, ठीक है। सब इंस्पेक्टर जो है यूपी पुलिस सब इंस्पेक्टर जो एसआई का जो पोस्ट है इसको लेकर के चौबीस सौ तीस पोस्ट पे रिक्वायरमेंट को लेकर के अपडेट दिया गया है, ठीक है। उसी तरीके से यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो अगला जो पोस्ट है यहाँ पे ये जो है आप लोग को जो है यूपी पुलिस जो है यहाँ पे नौ सौ सत्ताईस पोस्ट पे ये भी रिक्वायरमेंट है। इसके बाद यहाँ पे जेल वार्डर का जो है पाँच सौ पाँच सौ इक्कीस पोस्ट पे ये रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो यहाँ पे और यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर का अट्ठाईस सौ तैंतीस पोस्ट पे ये भी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो ये अलग अलग पोस्ट पे आप लोग को जो रिक्वायरमेंट दिया गया है, ठीक है, उसको लेकर के यहाँ पे नीचे पूरा संपूर्ण जानकारी दिया गया है, ठीक है। कब से इस फॉर्म को आप लोग फिलअप कर पाएंगे उसको लेकर के पूरा डिटेल में यहाँ पे आप लोग को मेंशन कर दिया गया है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे कब तक आप लोग को डेट आया आ रहा है एग्जाम को, मतलब यहाँ पे अप्लाई करने का, ठीक है, उसको लेकर के यहाँ पे पूरा डिटेल आप लोग को जानकारी दिया गया है, ठीक है। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे जैसे कि यूपी पुलिस वैकेंसी 2023 से ऑनलाइन फोर चौ मतलब बासठ हज़ार बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट, ठीक है। तो इसको लेकर के यहाँ पे कब से आप लोग अप्लाई कर पाएंगे उसको लेकर के यहाँ पे अपडेट मेंशन किया गया है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखेंगे शॉर्ट डिटेल ऑफ नोटिफिकेशन, ठीक है। जैसे कि UP police constable vacancy 2023 को लेकर के यहाँ पे जो अपडेट दिया गया है, जैसे कि आप लोग देखेंगे नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेशन में देखेंगे तो उत्तर उत्तर प्रदेश पुलिस से रिक्वायरमेंट्स जो है इसको लेकर के अपडेट दिया गया है, ठीक है। इसमें जो है आप लोग को चार चार प्रकार के पोस्ट इसमें मेंशन किए गए, पांच प्रकार के, जैसे कि आप लोग देखेंगे पोस्ट नेम में तो ये अलग अलग पोस्ट पे आप लोग को रिक्वायरमेंट आ रहा है जो बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पे, जैसे कि UP police constable का बावन हज़ार समथिंग पोस्ट पे है, ठीक है। ये सीट बढ़ेगा कांस्टेबल का, ठीक है। उसके बाद सब इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर का भी लगभग पैंतीस सौ पोस्ट पे आप लोग को रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगा। जैसे कि इसमें आप लोग को चौबीस सौ पोस्ट भी बताया गया, लेकिन ये पैंतीस सौ होगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग देखेंगे तो सिविल सिविल हो गया, उसके बाद आप लोग को रेडियो ऑपरेटर हो गया, उसके बाद यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर हो गया, डीजल वार्डर हो गया, ठीक है, स्पोर्ट हो गया। इन सभी पे आप लोग को रिक्वायरमेंट देखने को मिलेगा इस रिक्वायरमेंट में, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे आप लोग को जो है जॉब टाइप जो है UP police government recruitment 2023, ठीक है। नेम ऑफ पोस्ट की बात करें तो ये बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पे रिक्वायरमेंट अभी तक दिया गया है, ठीक है। ये बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पे रिक्वायरमेंट को लेकर के ये आप लोग को दिया गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि इस फॉर्म भरने का जो डेट है ये आप लोग को अगस्त में ही आएगा, ठीक है। अगस्त जैसे कि आप लोग देखेंगे तो ये आप लोग को जो है अगस्त में बताया जा रहा है, ठीक है। लेकिन ये मतलब एक्सपेक्टेड डेट है, ये आप लोग को सितंबर में भी हो सकता है, ठीक है। तो ये आप लोग को बहुत जल्द यानी मतलब दस से पंद्रह दिन में आप लोग को इसका मतलब अप्लाई का डेट जो है आप लोग को आ जाएगा, ठीक है। अब देखेंगे यहाँ पे जैसे कि अगस्त या सितंबर में बताया जा रहा है, ठीक है। अब आप लोग को तैयारी में जुट जाना चाहिए क्योंकि ये रिक्वायरमेंट आप लोग को फाइनल है कि आएगा ही आएगा, ठीक है। अब आप लोग तैयारी किए रहेंगे तो ये आप लोग को मौका जो है आप लोग को मिलेगा, ठीक है, क्योंकि इतना बड़ा पोस्ट पर रिक्वायरमेंट अभी तक नहीं आया था, ठीक है। यूपी पुलिस में बात करें तो, ठीक है। और उसके लिए इस चैनल पे आप लोग को टारगेट बैच भी स्टार्ट हो गया है, ठीक है। जैसे कि मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, जीके जीएस हो गया, ठीक है। इन सभी का कंप्लीट आप लोग को यहाँ से स्टडी कर पाएंगे, ठीक है। इसलिए इस चैनल से आप लोग जरूर जुड़ जाइएगा जिससे यहाँ से आप लोग बेहतर रूप से तैयारी कर पाएँ। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो UP police exam date को लेकर के अभी आप लोग को कमिंग सून बताया जा रहा है, यानी इसका एग्जाम भी बहुत जल्द लिया जाएगा। जैसे ही आप लोग को रिक्वायरमेंट आएगा उसको आप लोग को एक से डेढ़ मंथ आप लोग को फॉर्म भरने का समय दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप लोग को जस्ट इसका एग्जाम भी लिया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग अभी से तैयारी में जुटे रहिएगा तो ही आप लोग को तैयारी हो पाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे आप लोग देखेंगे यूपी पुलिस एग्ज़ाम फ़ी, ठीक है। तो इसका जो एग्ज़ाम फ़ी है आप लोग को सात सौ रुपया लगेगा, ठीक है। यहाँ पे यूपी पुलिस एज लिमिट की बात करें तो अठारह से लेकर के और तेईस साल तक यहाँ पे रहने रहने वाला है, ठीक है। अठारह से लेकर के और तेईस साल तक। अब यहाँ यहाँ पे हम बात करते हैं छूट को लेकर के, जैसे कि आयु सीमा में छूट, तो देखिए हरियाणा पुलिस अभी रिक्वायरमेंट आया था तो उसमें दो साल का छूट दिया गया था, क्योंकि कोविड को लेकर के जो है हर एक राज्य जो है मतलब छूट दे रहा है, ठीक है। तो देखिए इसमें आप लोग को छूट मिलता है या नहीं मिलता है उसको लेकर के नीचे भी आप लोग को दिया गया है जानकारी, ठीक है, एज को लेकर के, ठीक है। अब यहाँ पे यूपी पुलिस एग्जाम एलिजिबिलिटी, तो ये आप लोग को ट्वेल्थ पास है और अगर बात करें एसआई का तो ये बैचलर डिग्री होना चाहिए, ठीक है। टाइप ऑफ क्वेश्चन जो एम एम सी क्यू रहेगा क्वेश्चन, ठीक है। और इसका ऑफिशियल वेबसाइट है UP U P P B P B, ठीक है, dot G O V dot in, ठीक है, यहाँ पे आप लोग डिटेल जानकारी भी ले पाएंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पे यूपी पुलिस जो है एप्लीकेशन फ़ी जो है आप लोग को यहाँ पे देखेंगे तो अलग-अलग यहाँ पे कैटेगरी वाइज यहाँ पे फ़ी दिया गया है, ठीक है। जैसे कि जनरल और ओबीसी के लिए सात सौ रुपये लगेगा, एस सी एस टी के लिए तीन सौ रुपये लगेगा, ठीक है। और ये जो पेमेंट है आप लोग को क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, ठीक है, ऑनलाइन बैंकिंग और नेट बैंकिंग से आप लोग काट सकते हैं, ठीक है ना। इसी तरीके से यहाँ पे आप लोग देखेंगे UP police constable age limit को लेकर के, तो जनरल कैंडिडेट के लिए यहाँ पे अठारह से तेईस साल बताया जा रहा है, ठीक है। अब देखिए ये अठारह से तेईस साल जो बताया जा रहा है इसमें एज को लेकर के भी छूट दिया जाएगा, ठीक है। कब मतलब क्या दिया जाएगा वो आप लोग को इसी वीडियो में बताएंगे, ठीक है ना। उसके बाद ओबीसी कैंडिडेट के लिए अठारह से छब्बीस है और एस सी एस टी के लिए अठारह से अट्ठाईस है और फीमेल के लिए अठारह से छब्बीस है, ठीक है। अब एज रिलैक्सेशन जो है extra as per UP government's rule, ठीक है, यानी यूपी के गवर्नमेंट्स रूल के अकॉर्डिंग एज रिलैक्सेशन दिया जा सकता है, ठीक है, जिसमें एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर्स और ओबीसी के लिए थ्री इयर्स का छूट दिया गया है, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे जैसे कि कोविड को लेकर के क्या छूट दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा वो भी हम आप लोग को इस वीडियो में बात करेंगे, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे UP police sub inspector SI age limit, ठीक है, तो एस आई का जो एज लिमिट है उसको लेकर के मतलब इक्कीस से लेकर के अट्ठाईस साल मतलब अगर रहेगा तो आप लोग इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे एस आई का, ठीक है। इसमें भी आप लोग को जो है एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर का छूट दिया जाएगा और ओबीसी के लिए थ्री इयर्स का छूट छूट दिया जाएगा, ठीक है। UP police constable eligibility, तो इसके लिए एलिजिबिलिटी जो है अगर कांस्टेबल के हैं तो आप ट्वेल्थ पास हैं तो इस फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे, ठीक है। लेकिन UP police sub inspector SI का जो रिक्वायरमेंट है उसके लिए bachelor degree of any stream, ठीक है, कोई भी यूनिवर्सिटी से अगर आप बैचलर डिग्री किए हैं जैसे ग्रेजुएशन तो आप इस पोस्ट को फिलअप कर पाएंगे। UP police vacancy 2023 total जो है बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट जो है अलग अलग यहाँ पे मेंशन कर दिए गए। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखें तो यहाँ पे UP police constable vacancy 2023 में कांस्टेबल का जो है बावन हज़ार छः सौ निन्यानवे पोस्ट है, ठीक है। UP police sub inspector vacancy 2023, तो ये जो है सब इंस्पेक्टर का चौबीस सौ उनहत्तर पोस्ट है, ठीक है। UP police radio operator vacancy जो है ये आप लोगों को चौबीस सौ तीस है, ठीक है। जेल वार्डर का अट्ठाईस सौ तैंतीस है, ठीक है। इसी तरीके से कंप्यूटर ऑपरेटर का जो है नौ सौ सत्ताईस है और यहाँ पे जो है अलग अलग आप लोग को जो है यहाँ पे कंप्यूटर ऑपरेटर का नौ सौ सत्ताईस पोस्ट पे है, ठीक है। UP police circle guard vacancy, ठीक है, तो यहाँ पे जो है पाँच सौ पैंतालीस पोस्ट है, ठीक है। इस तरीके से सभी पोस्ट को मिलाए तो ये बासठ हज़ार चार सौ चौबीस पोस्ट पर रिक्वायरमेंट आ रहा है, ठीक है। इसका सिलेक्शन का प्रोसेस की बात करें तो ये सिलेक्शन का प्रोसेस जो है आप लोग को जैसे कि इसमें सबसे पहले आप लोग को एग्जाम लिया जाएगा, ठीक है, जैसे कि एग्जाम होगा, उसके बाद इसमें फिजिकल टेस्ट होगा, ठीक है, उसके बाद फिजिकल हो जाएगा यानी P E T, P S T और पी ई टी होगा, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है ना। उसके बाद आप लोग को मेरिट लिस्ट बनता है, ठीक है ना। इस तरीके से आप लोग को सिलेक्शन लिए जाते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं यहाँ पे जैसे कि यूपी पुलिस फिजिकल एलिजिबिलिटी, ठीक है, तो यहाँ पे आप लोग देखेंगे तो हाइट जो है मेल और फीमेल का, तो यहाँ पे you are, O B C और एस सी कैंडिडेट के लिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होना चाहिए, ठीक है। वही बात करें फीमेल का तो एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए। मेल के लिए जो है यहाँ पे चेस्ट की बात करें तो सेवेंटी नाइन से 79 से लेकर रहेगा और एक्सपेंड करके उसमें 5 सेंटीमीटर होना चाहिए, फीमेल के लिए नहीं, ठीक है। और मेल के लिए यहाँ पे आप लोग जो है वेट की बात करें तो नहीं चाहिए और फीमेल के लिए 40 के जी चाहिए, ठीक है, यानी 40 के जी होना चाहिए वजन। यहाँ पे आप लोग देखेंगे एस सी, एस सी, एस, मतलब एस टी कैटेगरी के लिए तो 160 सेंटीमीटर होना चाहिए और यहाँ पे एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए, ठीक है। इसी तरीके से आप लोग पूरा डिटेल यहाँ पे बताया गया। रनिंग की बात करें तो 4.8 किलोमीटर 25 मिनट में दौड़ना होगा और फीमेल के लिए 14 मिनट में दौड़ना होगा 2.4 किलोमीटर, ठीक है ना। यही आप लोग को जो है यहाँ पे आप देखेंगे जैसे how to apply UP police recruitment 2023 24,424 post, ठीक है। तो कैसे इसको आप अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। तो देखिए इसको लेकर के आप लोग को जैसे अभी अगस्त चल रहा है तो अगस्त के लास्ट तक इसका रिक्वायरमेंट देखने को मिल जाएगा, नहीं तो सितंबर के फर्स्ट या सेकेंड वीक में आप लोग को इसका रिक्वायरमेंट देखने को जरूर मिल जाएगा, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखेंगे सब चीज़ आप लोगों को डिटेल में मेंशन भी कर दिया गया है, ठीक है। तो आप लोग तैयारी में जुटे रहिए और इस चैनल से जुड़ जाइए जिससे यहाँ से आप लोग बेहतर रूप से तैयारी कर पाएँ, क्योंकि यहाँ पे टारगेट बैच स्टार्ट हो गया है, बिहार पुलिस का भी स्टार्ट हो गया है और यूपी पुलिस का भी स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग कंप्लीट जीके जीएस का तैयारी हुआ तो जीके जीएस का तैयारी कर पाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे जैसे कि मैथ रीजनिंग हुआ तो वो भी आप लोग कंप्लीट रूप से यहाँ से तैयारी कर पाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।